Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta Maths Tutorial. और आज class 12th में Lecture 68 है ये। हम करेंगे एक्सरसाइज 5.7 के Remaining सम। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए। If y equal to 5 cos x minus 3 sin x, prove that d2y by dx square plus y equal to 0। हमें प्रूव करना है, y फंक्शन दिया हुआ है तो डेरिवेटिव कर दें। Cos का डेरिवेटिव माइनस साइन और साइन का डेरिवेटिव cos x। हमें डबल डेरिवेटिव करना है, डबल डेरिवेटिव कर दीजिए। साइन का डेरिवेटिव cos और cos का डेरिवेटिव माइनस में साइन। अब क्या किया हमने, यहाँ पे थ्रू आउट माइनस कॉमन ले लिया और जैसे ही हमने माइनस कॉमन लिया, जो अंदर वाली टर्म बची वो हमारी किसकी वैल्यू थी, y की। Y की वैल्यू रख दी, माइनस का साइन था, साइड चेंज होगी तो साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का y इक्वल टू जीरो। और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। आप चाहें तो दूसरे मेथड से भी कर सकते हैं। D two y by D x square की वैल्यू रखिए, y की वैल्यू रखिए, जीरो आएगी। देखिए जरा, d two y by D x square की वैल्यू रखते हैं, माइनस में फाइव कॉस एक्स प्लस में थ्री साइन एक्स प्लस में y की वैल्यू रख देते हैं फाइव कॉस एक्स माइनस में three sine x. Sine x sine x term, cos x से कॉस एक्स टर्म, और ये क्या आ गया, जीरो। दोनों मेथड में से किसी भी मेथड को आप चूज कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए कैसे करेंगे। Question number 12, if y equal to cos inverse x, find d two y by d x square in terms of y alone. देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, y दे रखा है, ठीक है, इसका डबल डेरिवेटिव निकालना है, ये भी ठीक है, बट इसने क्या कह दिया कि डबल डेरिवेटिव में सिर्फ क्या होना चाहिए, y की टर्म होनी चाहिए, यानी कि हमें वहां से x को रिमूव करना है। देखिए कैसे करेंगे, y है, derivative with respect to x कर दिया, ये डिवाइड में है, दूसरी साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा। अब अगेन हम डेरिवेटिव करेंगे u इंटू we से, u as it is, derivative of v, v as it is, और ये हमने इसका डेरिवेटिव कर दिया। माइनस वन का डेरिवेटिव क्या आ गया, जीरो। अब ये डिवाइड में है, टू से तो टू कैंसिल आउट हो गया, ये डिवाइड में है तो थ्रू आउट हमने इसी से ही मल्टीप्लाई कर दिया। Root one minus x square की root one minus x square से मल्टीप्लाई होगी तो ये टर्म आएगी, d two y by d x square साथ में ही है, इसकी मल्टीप्लाई होगी तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, रिमेनिंग यही बचा हुआ हमारे पास। ठीक है, सिंप्लीफिकेशन तो हमारे पास हो गया है, बट अभी हमने क्या करना है, इसको y में कन्वर्ट करना है। तो हमने क्या किया, तो जो हमें गिवन दे रखा था ना y equal to cos inverse x, यहाँ से हमने x की वैल्यू निकाली, वो क्या आ गया आपके पास, cos y। अब इस x की जगह क्या रख दिया हमने, cos y। x की जगह हमने क्या रख दिया, cos y।
और dy by D x की जो वैल्यू निकाली थी, यहाँ पे भी हमने x की जगह क्या कर दिया, cos y रख दिया, ठीक है। लगभग ये सारा y में चेंज हो गया। अब इसको सिर्फ साइड चेंज करनी है, माइनस और माइनस ये प्लस की टर्म है, दूसरी साइड जाएगी तो माइनस की हो जाएगी, माइनस में cos y, इसको सॉल्व करेंगे, वन माइनस में cos स्क्वायर वाई ये क्या होगा, साइन स्क्वायर वाई, स्क्वायर से रूट कट गया, साइन वाई बचेगा, ये साइन वाई है, ठीक है। अब वन माइनस में cos स्क्वायर वाई ये भी क्या बचेगा आपके पास, साइन स्क्वायर वाई, बट ये मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। दो स्टेप एक साथ कर दिए इसमें, कैसे किए हैं वो आपको बता दिया। अब कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट, और साइन स्क्वायर का one upon sine square y क्या हो जाएगा, cos x square y. Simple सा ही क्वेश्चन था, डेरिवेटिव तो यहाँ तक हो चुका है जितना सिंप्लीफिकेशन हो सकता था, बस इसने क्वेश्चन में क्या कह दिया कि सिर्फ y की टर्म में निकालिए, तो हमने जहां जहां x दिखा वहां उसकी वैल्यू पुट कर दी, और जहां पे dy by D x रखा वहां पे भी y की वैल्यू को चेंज करके रख दिया। अब फॉर्मूले लगा दिए, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है उनका यूज करके हमने इसको सिर्फ y की फॉर्म में चेंज कर दिया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को डिस्कस करते हैं अब। Question number thirteen, if y equal to three cos log x plus four sin log x, show that x square y two plus x y one plus y equal to zero. हमने बेसिक में पढ़ा था y टू का मतलब d two y by d x square plus में x, वाई वन का मतलब d y by d x plus y equal to zero. तो हमने क्या किया, y हमारे पास गिवन है, हमने d y by d x निकाला, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन और फिर log x का derivative one upon x, sine का डेरिवेटिव cos x और फिर log x का डेरिवेटिव वन अपॉन में x। x डिवाइड में था, दूसरी साइड लेके जाएंगे, कहाँ चला जाएगा, मल्टीप्लाई में चला जाएगा। हमने यहाँ पे dy by D x को वाई वन से रिप्लेस कर दिया क्योंकि जो चीज हमें शो करनी थी उसमें वैसे ही नोटेशन थी, वाई वन रख दिया, ठीक है। अगेन हम इसको डिफ्रेंशिएशन कर दें, u into we से होगा, u as it is, derivative of v, v as it is, derivative of u। यहाँ पे भी डेरिवेटिव करें, साइन का डेरिवेटिव cos और फिर log x का, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन और फिर log x का। ये टर्म तो एज इट इज है, यहाँ पे वन बाय एक्स और माइनस दोनों में है तो कॉमन ले लिया। अब ध्यान से देखें कि जो अंदर वाली टर्म है वो हमें गिवन था, जो y है वही है, तो वैल्यू रख दी, सबको एक तरफ ले आए, इक्वल टू जीरो, और यही हमें प्रूव करना था। ठीक है बच्चे, बिल्कुल आसान सा ही क्वेश्चन था। Y था, हमने dy by D x निकाला, उसके साथ में हमने x जो डिवाइड में था दूसरी तरफ उसे लेके आए, मल्टीप्लाई में कर दिया।
ठीक है, फिर अगेन हमने डिफ्रेंशिएशन किया, जो इस तरह सिंप्लीफिकेशन हो सकता था, कोई y की वैल्यू रखनी है या फिर कुछ कॉमन लेना है, वो काम किया। सबको एक तरफ लेके आए और हमें जो शो करना था वही रिजल्ट हमारे पास आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 14 को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, if y equal to a e की power m x plus b e की power n x, show that d two y by d x square minus में m plus n d y by d x plus m n y equal to zero. हमारे पास y है, हम d y by d x निकाल सकते हैं, फिर हमने d two y by d x square निकाल दिया, डेरिवेटिव हमने निकाल दिया है, e की पावर x का डेरिवेटिव e की पावर x ही होता है, साथ में फर्दर फंक्शन है तो उसका डेरिवेटिव कर दिया। अब हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चले, सिर्फ हमने वैल्यू रिप्लेस की है d two y by d x square की, m plus n as it is, d y by d x की plus m n as it is और फिर y की, सबको खोल दिया, सारी टर्म कट गई और ये क्या आ गया आपके पास जीरो। ध्यान रहे जब भी हमें शो करना होता है तो वो चीज होके ही रहती है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पे राइट हैंड साइड के इक्वल आएगी ही आएगी। मान लो कि नहीं आ रहे, इट मीन्स कि आप कैलकुलेशन पार्ट में कहीं ना कहीं मिस्टेक कर रहे हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे सिंपली y था, dy by D x निकाला, d two y by d x square निकाला और वैल्यू जो हमें प्रूव करनी थी वहां की लेफ्ट हैंड साइड में रखी तो हमारा जीरो आ गया, जो कि क्या है, राइट हैंड साइड था। क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। Question number 15, if y equal to 500 e की पावर 7x plus 600 e की power minus seven x, show that d two y by d x square इसके इक्वल होगा। तो हमारे पास y है, हमने dy by d x निकाल लिया, e की पावर सेवन एक्स का डेरिवेटिव e की पावर सेवन एक्स और फिर सेवन एक्स का डेरिवेटिव सेवन, तो 500 से मल्टीप्लाई कर दी तो ये हमारा dy by d x आ गया। यहाँ से हमें कुछ कॉमन दिखा सेवन, हमने सेवन को कॉमन ले लिया। अगेन डबल डेरिवेटिव कर देते हैं, e की पावर x का डेरिवेटिव e की पावर x और फर्दर फंक्शन है तो उसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अगेन फिर हमने सेवन ही कॉमन ले लिया और सेवन और सेवन ही कॉमन क्यों लिया, क्योंकि जो शो हमें करना था वो हमें हिंट दे रहा था कि हमें 49 चाहिए। तो एक बार हमने सेवन कॉमन ले लिया और जैसे हमें दूसरी बार भी सेवन कॉमन दिख रहा था हमने वो कॉमन ले लिया। रिमेनिंग अंदर वाला जो पोर्शन बचा था वो y की वैल्यू थी और अब जो रिजल्ट आया है वही हमें शो करना था। ठीक है बच्चे, y था, हमने dy by D x निकाला, हमने d two y by d x square निकाला, फिर इकट्ठे 49 भी आप कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, और जैसे ही कॉमन लेंगे रिमेनिंग आपके पास क्या बचेगी, y की वैल्यू बचेगी। क्वेश्चन नंबर 16 को डिस्कस करते हैं अब। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, e की power y x plus one equal to one, show that d two y by d x square equal to d y by d x का होल स्क्वायर।
आपके पास गिवन है e की power y x plus one equal to one, derivative कर दिया with respect to x u into v से, u as it is derivative of v, v as it is derivative of u, और वन का डेरिवेटिव क्या होगा? जीरो, क्योंकि वन तो आपके पास क्या है, कांस्टेंट टर्म है। ठीक है, अब x प्लस वन का डेरिवेटिव कर दिया, क्या आएगा वन, e की पावर y का डेरिवेटिव किया, क्या आया e की पावर y, और फिर y का डेरिवेटिव किया, वो क्या आया dy by D x. अब हमने क्या किया है, ध्यान से देखिए, e की पावर y और x प्लस वन ये किसके इक्वल है गिवन, हमें वन के इक्वल गिवन है, तो हमने इसकी वैल्यू रख दी और यहाँ से हमने क्या निकाल लिया, dy by D x की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस में e की पावर y, इसे हमने नाम दिया इक्वेशन टू का। अब हम क्या करेंगे, डबल डेरिवेटिव करेंगे, दोबारा से इसका डेरिवेटिव करेंगे, दोबारा से इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्या बनेगा, d two y by d x square equal to minus as it is e की पावर y का डेरिवेटिव e की पावर y और फिर y का derivative d y by d x. अब ध्यान से देखें तो ये वैल्यू किसकी है, dy by D x की, तो वैल्यू रख दीजिए dy by D x. एक dy by d x already है, तो ये क्या हो गया, dy by D x का पावर टू, दो बार है। ठीक है, और यही हमें शो करना था, दिखाना था। हमने क्या किया, हमारे पास फंक्शन गिवन था, वहां से हमने किसकी वैल्यू निकाली, dy by D x की, फिर हमने डबल डेरिवेटिव किया और जो वैल्यू एक्सचेंज हो सकती थी गिवन टर्म को शो करने के लिए उनको एक्सचेंज कर दी और ये आपका वही टर्म आ गई जो आपको क्या करनी थी, शो करनी थी, दिखानी थी कि d two y by d x square equal to d y by d x का whole square. Question number seventeen को डिस्कस करते हैं अब। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, if y equal to tangent inverse x का square then show that. Y हमें गिवन है, हम डेरिवेटिव निकाल देते हैं, पावर आगे आ गई है और टेंजेंट इनवर्स x का फिर डेरिवेटिव कर दिया। ये डिवाइड में है, दूसरी साइड जाएगा तो इसको मल्टीप्लाई में कर दिया, क्योंकि यहाँ पे हमें हिंट मिल रहा है y2 और y1 है, तो हमने dy by D x को भी किस में चेंज कर दिया, y1 में। अगेन डिफ्रेंशिएशन कर दें, u as it is derivative of v, v as it is derivative of u, और यहाँ पे भी डेरिवेटिव करें तो टेंजेंट इनवर्स x का क्या हो गया, वन अपॉन में वन प्लस में एक्स स्क्वायर। अब क्या करेंगे, ये जो डिवाइड में है इस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, एक ऑलरेडी और इसी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो पावर टू हो गई है, और यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर दिया है, तो यहाँ पे सोल्व हो चुका है। बट आंसर को मैच करने के लिए थोड़े से आपने वेरिएबल्स की जगह चेंज कर दी और ये आपका आंसर आ गया है। ठीक है, दोबारा देख लीजिए, हमारे पास फंक्शन था y, वहां से हमने dy by D x निकाला, थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन किया, अगेन डेरिवेटिव किया तो डेरिवेटिव की वही फॉर्म आ गई जो हमें शो करनी थी। ओके स्टूडेंट्स, होप कि आपको ये रिमेनिंग क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। डिस्क्रिप्शन में मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, वो ले लीजिएगा और आगे सिलेबस करने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.